दरिद्रता दूर भगाने के ये दस सरल उपाय। कई बार लोग ऐसा महसूस करते हैं काफ़ी मेहनत और प्रयत्न के बाद भी धन के आवागमन पर जैसे रोक सी लगी हो। कभी मेहनत के अनुसार आपको पैसे नहीं मिलते या फिर आया हुआ धन न जाने किस रास्ते निकल जाता है कि आपकी बदहाली कभी दूर ही नहीं हो पाती। आइए जानें कुछ ऐसे ही उपायों के बारे में जो दरिद्रता दूर करने में मददगार साबित हो सकते हैं। आप इन चीज़ों को अंधविश्वास भी कह सकते हैं, लेकिन हमारी संस्कृति में टोटकों को भी एक अहम स्थान प्रदान किया गया है। जानिए दरिद्रता दूर करने के इन उपायों के बारे में। एक, यदि काफ़ी मेहनत के बावजूद घर में धन की कमी हो रही हो तो ऐसे में अपने घर के कैंपस में अनार के पेड़ लगाएं। यह आपको धन धान्य से परिपूर्ण करता है। दो, केले के पेड़ में जल चढ़ाएं। केवल गुरुवार ही नहीं बल्कि हर दिन केले के पेड़ में जल चढ़ाएं और घी का दिया जलाएं तो मां लक्ष्मी की कृपा आप पर बनी रहेगी। तीन, समुद्री नमक का पोछा लगाना चाहिए। घर में हमेशा समुद्री नमक का पोछा लगाना चाहिए, इससे भी दरिद्रता दूर रहती है। चार, खाते समय उत्तर की ओर मुंह हो। जब भी खाना खाने बैठे तो ध्यान रहे कि आप उत्तर की ओर मुंह करके बैठे हों, इससे धन के साथ साथ आयु भी बढ़ती है। पाँच, कमल फूल की पूजा। लक्ष्मी जी की मन से पूजा करें और उन्हें कमल फूल अर्पित करें। फिर इसी कमल फूल को लाल कपड़े में लपेटकर अपनी तिजोरी में रखें तो फायदा होगा। छह, अक्षत रखें अपने पास। लक्ष्मी जी पर चढ़ाए गए अक्षत को छोटे से कागज के टुकड़े में बांधकर अपने पास में रखें, इससे कभी पैसों की कमी महसूस नहीं होगी। सात, तुलसी के पौधे में दूध चढ़ाएं। हर गुरुवार को तुलसी के पौधे में दूध चढ़ाने से लक्ष्मी मां का आशीर्वाद बना रहता है, घर में आर्थिक संपन्नता आती है। आठ, पीपल के पेड़ की जड़ में पंचमुखी दिया। संध्या काल में पीपल के पेड़ की जड़ में पंचमुखी दिया जलाना धन वृद्धि के लिए अति उत्तम माना जाता है। नौ, दक्षिणमुखी शंख की पूजा। लक्ष्मी गणेश की पूजा कर रहे हों तो वहां दक्षिणमुखी शंख भी रखें और उसकी भी पूजा करें। इसके बाद इस शंख को तिजोरी या सेफ में रखें तो यह फलदायक साबित होगा। दस, केसर और चंदन घिसकर सफेद कपड़े को रंगें। केसर और चंदन घिसकर एक सफेद कपड़े को उससे रंगें और इसे अपनी तिजोरी या फिर आप अमूमन जहां अपने पैसे रखते हो वहीं बिछाकर रखें। लक्ष्मी जी का आशीर्वाद बना रहेगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।